टिकमगर जिले के मोहनगर तेसिल की ग्राम पेंचायतों में शाषन द्वारा चलाये जा रही जन हितेसी योजनाओं में अधिकारियों और जनता द्वारा चुने गए परतिनीदियों की मिलिभगत से किया जा रहा है भारी भरष्टचार देश में गरीब मजदूर और बेसाहराओं के लिए परधानमंत्री के द्वारा आने के योजना चलाये जा रही जिसमें इन गरीब वेक्तियों को मुखितारा से जोड़ा जा सके मगर टिकमगर जिले की मोहनगर तेसिल के एदिकारियों और जनता के द्वारा चुने के जन प बड़िया में आदिवासी परिवारों के सर्पन जो सच्ची रोजगार सायक पर प्रथानमंत्रे आवास नहीं पर नहीं है आवास ही नहीं महाँन गर्चाप दिस्टुक्ला की रिपटू के आवास बना रहे हैं गाउं के अंदर चोटे आदमी कहते हैं तो आपका कहने का मतब तत्थ परी है कि विश्टाचार तो गरीब इंसान के साथ विश्टाचार मचा है जो गौन में ठाक और रियादा में उनक इंवास के हमने कहां कि हमारे शुट आ देंगे करा रहे हैं पर ने बड़े हमारी जो गौह में सरपंच माने ढग पूर रहे हैं उनके आबास बना दिये हैं लेकर हमारी बंसकारों के आबास नहीं आप अभी जो निवास किये हुगे हो जे गरम पंचयाद का सामुदाइक भवन है इसमें क्यों रह रही हो तो आप कितनी वैसों से इसमें रह रही है और गाओं में अभी अपने देश में मन्य पिधन मंत्री जी के दौरा जो गरीब अभा शीन या जिनके कच्छे आवास हैं उनकी लिए पिधन मंत्री आवास के तहर आवास दिये जा रही है आप को नहीं मिला ।धने नहीं मिला के राते हैं के समacht में बने जी बता सकते हैं आपके कितने बच्ची हैं इनके पापा कहां गए कितने साल पहले अच्छा तो अब आपके पास जमीन है कचुखे तीवारी की नहीं है जीवाने आपन केसे हो रहाओ आपको अब दितार आएंगे अपनी में तमाज़े लाज़ा तो खर लेत हैं नहीं लाज़ा तो नहीं कर रहा तो जाए तो आपकी ग्राम पंच्यात का एक गाउं है कोडिया गाउं तो कोडिया गाउं में आदवासी कुछ लोग ऐसे हैं जिन्होंने आरूप लगाए के हमें प्रध प्रधानवंत्री आवास का लब नहीं मिला ऐसा कि आप उहां के प्रधानवंत्री आवास आप देख सकते होच्चे कन लोग कितने आदवास्यन के बने लोगों की समय और जिन लोगों के आदव पूस में जो है वे जो मांग कर रहे हैं उनका सूची में नाम नहीं है अब प्रधी बात बताओ कौन की जा से उनका बन सके तो उने आप पायदा दिला एक दादा थुटा सा सवाल तो उस गाउं में कुछ लोग ऐसे हैं कि जिनके पच्चे पक्के मकान भी है और इसके बाद टेक्टर भी लेगें उन लोग के कैसे बन गए हो कैसे आवास में नाम ज दादा आपकी ग्राम पंचयाट के सोडिया में एक महला है उसका पंदरा साल पहले पती खतम हुजया वो दूसरी जगह उसकी साधी हुई थी तब ही से वो यहां आते है रह रही है और मकान भी नहीं है एक साथ के छोटी सी बिल्लिंग है और बच्चों सहर उसे आवास भी कारा में जान के ना कि का फोटलोगा वोजी पटीर तुस्तित हुणि अम हई फोट लेने आपर दुनिया के तू पाइसाप रहे हुआ जो अभी पिदानमान्तीजी ने चानते हैं कोरोना जैसी महामारी में कोई बाहर ना निकले पलाय ना करे इसलिए नर्यगा के तहत हर गाओं में काम खुला गया तो आपके यह मजदूरों का कहिना था कि नर्यगा के तहत हम लोगों को काम ने मिला अधिकांस्टा कोडिया की लोग ऐसी बुद रही तो सब जन्द आज भी काम लगा है आप तो तीन दिन से तो बन लहीं है काम अच्छा चलो ठीक है जादा इस बात को छोड़ो गाओं के सरपंच होने के ना कि आपका महला के पिती कुछ स्तंवीद ना बनती है कि ना उसका जो हमाए हाथ होगा में कर दूए उसका आवास दादा कब तक हो ज सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भी न भूलें कर दो